हाय गाइस, आज हम बात करते हैं Rakt Pitnasak Gutika के बारे में, जो कि allergy से रिलेटेड जितनी भी प्रॉब्लम्स होती है उनमें बहुत ज़्यादा उपयोगी होती है ये टैबलेट। और ये आयुर्वेदिक मेडिसिन है तो साइड इफेक्ट भी नहीं होते इसके। अगर हम इसके इंग्रेडिएंट की बात करते हैं तो हर टैबलेट में इसमें जो इंग्रेडिएंट होते हैं वो होते हैं Laghu Sutshekher Ras 100 mg, Mulethi 100 mg, Anantmool 50 mg, Manjistha 50 mg, Bhringraj 50 mg, Swamamakshik bhasma 50 mg, Prawal Panchamrut 50 mg, Giloy 50 mg, Saras एक सौ पचास एम जी, Amba Haldi 50 mg, Amla 50 mg, Gorakhmundi 50 mg, Nishoth 25 mg, Black Pepper 50 mg। अगर हम इसके इंडिकेशन की बात करते हैं तो पित्त इम्बैलेंस की वजह से जो दो दोष होते हैं, जो डिजीज होते हैं, उनमें इसका काफ़ी अच्छा उपयोग मिलता है और सभी तरह की allergy में भी बहुत उपयोगी रहती है ये। ये बहुत अच्छा ब्लड प्यूरिफाइंग का काम करती है और, और वॉर्म्स को शरीर से बाहर निकालने में मदद करती है। और इसके अलावा और भी जो पित्त से रिलेटेड डिजीज होते हैं उन सब में इसका बहुत अच्छा उपयोग मिलता है। अगर हम Laghu Sutshekher Ras की बात करते हैं तो इसमें बहुत अच्छी डिटॉक्सीफाइंग प्रॉपर्टी होती है, जिसकी वजह से toxins को शरीर से बाहर निकालने का काम करती है। इसके अलावा इसमें anti-inflammatory प्रॉपर्टी भी होती है और ये जो वात कफ और पित्त का इम्बैलेंस होता है उसको बैलेंस करने का काम करती है। इन तीनों दोषेज की वजह से ही जो ब्लड है वो कंटामिनेटेड हो जाता है, दूषित हो जाता है, जिसकी वजह से स्किन डिजीज होते हैं। तो जब ये उनको बैलेंस करता है, पर्टिकुलरली ये Pitta dosh को बैलेंस करता है, तो जिसकी वजह से ब्लड का जो कंटामिनेशन है, दूषित होना है, वो प्रिवेंट होता है और ये बहुत अच्छा allergy में अपना इफेक्ट शो करता है। अगर हम लिकोराइस की बात करते हैं तो इसमें anti-inflammatory प्रॉपर्टी होती है, तो जो सोजिश वगैरह आ जाती है allergy की वजह से या स्किन डिजीज की वजह से, तो उसमें ये जो सोजिश, सोजन है उसको कम करने का काम करती है। इसके अलावा इसमें एंटीऑक्सीडेंट प्रॉपर्टी भी होती है, जो फ्री रेडिकल्स की वजह से स्किन डैमेज होता है उसको भी प्रिवेंट करता है। उसके अलावा ये स्किन को ब्राइट करता है और इसमें जो फ्लेवोनॉइड्स होते हैं तो उसकी वजह से हमारे डाइजेस्टिव ट्रैक्ट को भी स्ट्रेंथ मिलती है, हमारे डाइजेशन मजबूत होता है। Anantmool की बात करते हैं तो इसमें बहुत अच्छी एंटीऑक्सीडेंट प्रॉपर्टी होती है, फ्री रेडिकल्स को ये डैमेज कर देता है, जिसकी वजह से स्किन को प्रिवेंट करता है, उनके डैमेज को रोकता है स्किन के सेल्स की। इसके अलावा ये सोजिश को भी कम करता है क्योंकि इसमें anti-inflammatory प्रॉपर्टी होती है और बहुत अच्छी इसमें ब्लड प्यूरिफाइंग प्रॉपर्टी भी होती है, इसकी वजह से ये ब्लड को भी क्लीन करने का काम करता है, बैक्टीरिया को शरीर से बाहर निकालता है क्योंकि इसमें एंटी बैक्टीरिया प्रॉपर्टी होती है। इसके अलावा इसमें डाइजेस्टिव प्रॉपर्टी भी होती है और ये जख्म भरने की भी इसमें प्रॉपर्टी मिलती है, तो जो जख्म वगैरह हो जाते हैं उनको भी भरने का काम यह करता है। अगर हम Manjistha की बात करते हैं तो Manjistha स्किन डिजीज के लिए बहुत उपयोगी रहता है। इसमें एंटी फंगल प्रॉपर्टी होती है, anti-inflammatory प्रॉपर्टी होती है। जो फंगस वगैरह के जो डिजीज होते हैं, मोस्टली जो स्किन में डिजीज होते हैं वो फंगस की वजह से ही होती है, फंगल इन्फेक्शन की वजह से ही होते हैं। तो ये उससे रिलेटेड जो फंगल इन्फेक्शन हो रहा है, फंगस को भी ख़त्म करेगा और ब्लड को भी प्यूरिफाई करेगा और वहाँ पे सोजिश को भी रोकेगा। तो इसको बहुत अच्छा उपयोग मिलता है। इसके अलावा ये toxins को भी शरीर से बाहर निकालता है और इसमें तीनों दोषेज को बैलेंस करने की प्रॉपर्टी होती है। तो जो इम्बैलेंस आ जाता है तीनों दोषेज में आयुर्वेदा के अनुसार, तो उसको ये बैलेंस करता है, जिसकी वजह से स्किन से रिलेटेड या ब्लड से रिलेटेड जितने भी डिजीज होते हैं उनमें Manjistha का बहुत उपयोग मिलता है। अगर हम Bhringraj की बात करते हैं तो ये दाद, खाज, खुजली में और फंगल इन्फेक्शन में काफ़ी उपयोगी रहता है। इसमें anti-inflammatory प्रॉपर्टी होती है, एंटी बैक्टीरियल प्रॉपर्टी होती है, एंटी फंगल प्रॉपर्टी होती है। इसके अलावा ये बहुत अच्छा एंटीऑक्सीडेंट भी होता है और एंटीऑक्सीडेंट गुण के कारण ही Bhringraj को आपने देखा होगा कि बहुत सारे एयर से रिलेटेड, बालों से रिलेटेड जितनी प्रिपरेशन बनती है उन सब में Bhringraj पाया जाता है, क्योंकि ये फ्री रेडिकल्स को मार देता है, जिसकी वजह से जो बालों के सेल है और जो स्किन के सेल है उनको ये प्रिवेंट करता है। अगर हम Swamamakshik bhasma की बात करते हैं तो ये आयरन और कॉपर का एक कॉम्बिनेशन होता है, जिसकी वजह से ये जितने भी स्किन डिजीज होते हैं, पाइल्स होता है या शुगर से रिलेटेड जितने भी डिजीज होते हैं उनमें बहुत ही ज़्यादा उपयोगी होता है। स्किन डिजीज अगर हम दाद, खाज, खुजली की या जो रेड रैशेज हो जाते हैं या पिंपल्स वगैरह हो जाते हैं तो उनमें उनकी प्रिवेंशन में काफ़ी उपयोगी रहता है। इसके अलावा इसमें एंटी एजिंग प्रॉपर्टी भी होती है और एप्रोडेसिक प्रॉपर्टी भी होती है। अगर हम Prawal Panchamrut की बात करते हैं तो जो जख्म भरने का, उनको सुखाने में काफ़ी उपयोगी होता है ये। और इसके अलावा इसमें anti-inflammatory प्रॉपर्टी होती है तो इस सोजिश को भी कम करता है। Prawal Panchamrut बेसिकली जो वात पित्त कफ है उनके बैलेंस का भी काम करता है, जिसकी वजह से ये ब्लड को दूषित होने से बचाता है और स्किन डिजीज को प्रिवेंट करता है। अगर हम Giloy की बात करते हैं तो Giloy एक बहुत अच्छा डिटॉक्सिफाइंग एजेंट होता है, जख्म को भरने में और ब्लड को प्यूरिफाई करने में भी बहुत उपयोगी रहता है। ये toxins को शरीर से बाहर निकालता है और इसके अलावा इसमें एंटीऑक्सीडेंट प्रॉपर्टी जो होती है, जो स्किन के फ्री रेडिकल्स की वजह से स्किन डैमेज होता है उसको भी प्रिवेंट करता है और ये ब्लड को प्यूरिफाई करने में भी काफ़ी उपयोगी रहता है। अगर हम Saras की बात करते हैं तो स्किन डिजीज के लिए ये एक अमृत का काम करती है। इनमें एंटी टॉक्सिन इफेक्ट होता है, एंटी हिस्टामिनिक इफेक्ट होता है, एंटी एनापाइलेटिक इफेक्ट होता है, अस्थमा में बहुत उपयोगी होता है, एंटी माइक्रोबियल होता है। मेनली एंटी एलर्जिक प्रॉपर्टी इसमें बहुत मेनली मिलती है और ये जो जख्म वगैरह होते हैं उनको बहुत जल्दी भरने का काम करती है और ब्लड प्यूरिफाइंग इफेक्ट भी बहुत अच्छा होता है इसमें। अगर हम Amba Haldi की बात करते हैं तो इसमें कार्बोहाइड्रेट्स होते हैं, सेपोनिन्स होते हैं, ग्लाइकोसाइड्स होते हैं, फाइटोस्टेरॉल्स होते हैं, रेजिन्स होते हैं, फ्लेवोनॉइड्स होते हैं, कुरकुमिन होता है, विटामिन ए, प्रोटीन्स, फैट्स और मिनरल्स होते हैं। तो ये बहुत सारे की स्किन प्रॉब्लम्स में काफ़ी उपयोगी रहता है। अगर आंवला की बात करते हैं तो आंवला में antioxidant, antibacterial, anti fungal और anti-inflammatory प्रॉपर्टी होती है। इसमें विटामिन सी भी बहुत अच्छी क्वांटिटी में मिलता है। तो जो हार्मोन इम्बैलेंस हो जाता है बॉडी में, उसको ये कंट्रोल करने का काम करता है, उसको बैलेंस करने का काम करता है। इसमें बहुत सारे बायोएक्टिव Ingredients होते हैं जिसकी वजह से ये स्ट्रॉन्ग लैक्सेटिव होता है, कार्बोनेटिव होता है और जो स्किन में खुजली वगैरह होती है उनको प्रिवेंट करने का काम करता है। जो इसके एंटीऑक्सीडेंट प्रॉपर्टी होती है उसके कारण ये जो रिंग वॉर्म्स होते हैं, स्कैबीज होती है या ईचिंग होती है, उसमें काफ़ी अच्छा रोल प्ले करता है। Gorakhmundi की बात करते हैं तो बहुत अच्छी एंटी बैक्टीरियल, एंटीऑक्सीडेंट और anti-inflammatory प्रॉपर्टी होती है इसमें। अगर हम इसको कंज्यूम करते हैं तो ये स्वेलिंग में या जख्म भरने में बहुत उपयोगी रहता है। जो इसमें एंटीऑक्सीडेंट गुण होते हैं उसकी वजह से ये कैंसर के रिस्क को भी कम करता है और स्किन और बालों के लिए काफ़ी उपयोगी होता है। अगर हम Nishoth की बात करते हैं तो Nishoth में anti secretory, anti inflammatory, anti bacterial, anti microbial, anti cancer, hepatoprotective, laxative और भी बहुत सारी प्रॉपर्टी होती है। तो ये शरीर से toxins को बाहर निकालने का काम करता है जिसकी वजह से ब्लड दूषित नहीं हो पाता। तो ये स्किन डिजीज में बहुत अच्छा काम करता है। अगर हम काली मिर्च की बात करते हैं तो इसमें anti bacterial, anti inflammatory, digestive, anti diarrhoeal और, और भी बहुत सारे गुण मिलते हैं। इसमें कैल्शियम होता है, फोलिक एसिड, कॉपर, आयरन और बहुत सारे मिनरल्स मिलते हैं। ये toxins को शरीर से बाहर निकालने में काम करता है। जो स्किन के डेड सेल है उनको ये रिमूव करने का काम करता है और बॉडी को ज़्यादा ऑक्सीजन और न्यूट्रिशन प्रोवाइड करने का काम करता है और अपने एंटीबैक्टीरियल और anti-inflammatory प्रॉपर्टी के कारण ये स्किन को इन्फेक्शन से भी बचाता है। उम्मीद करते हैं ये इन्फॉर्मेशन आपको अच्छी लगी होगी। Thanks for watching.